गुड़ मॉनी सुदेंट्स हाव और यू आई होप यूर वैल एट हॉम सुदेंट्स जो हमारा लास्ट टोपिक चल रहा था वो था अपना लिगोट्विट्स के बारे में जिसमें हमने जो लिगोट्विट्स है उनकी जो इपोर्टेंस है उनके बारे में जो हमने पढ़ा था आज जो हम करेंगे कि कैसे जो है longitudes और time जो हो decide किया जाता है कैसे जो नहीं हमारे help करता है जो time zone को decide करने में तो आज का जो आपना today topic is longitudes and time How much time does the earth take to move or rotate from one longitude to the next longitude बच्चों जब अर्थ जो है move करती है रूटेट करती है तो जो एक longitude से हमारा next longitude में जाने में कितना time लगता है उसके बारे में हम आज इसका analyze करेंगे क्योंकि आप सब्सक्राइब जानते हैं कि इसके जो हमने equal parts में डिवाइड किया गया था 180 डिग्री जो है east side था तो 180 डिग्री जो हमारा west side था तो एक डिग्री को अर्थ को उसमें sun line को जो cross करने में जो है हमें जो लगने वाला जो time है उसके बारे में जो हम करेंगी we know that the earth takes 24 hours to complete one round on an angle of 360 degree or of 360 longitude देखो बच्चों यहां पर क्या कहता है कि अपनी जो अर्थ है वो 24 घंटे के अंदर लगबग 14 40 kms जो ना वो घूमते है एक जो round है वह अपना 24 hours के अंदर जोने वो complete करती है यह यह एक दिन जो अपना 24 घंटे का है तो 24 कि अंदर आपने यांड क्या करती है तो यह मिन वो करती है तो कितना angle फर गूमती है वो घूमती है 360 डिग्री पर जोने वो घूम जाती है 360 को जोना वो घूम जाती है इसका मतलब क्या हुआ कि उसने जो ना 360 जो लोंगिट्यूड है वो घूमिया या वो उसको क्रोस किया है उसने समझ मेरे बच्चों बात यहां पर क्या कहता है यह कि 24 आवर्स के अंदर जोना वो अपना एक रॉण जो वो कम्प्लेट करती है ओके तो उसका मतलब क्या हुआ कि वह जो 360 डिग्री पर जोना वो इतने एंगिर पर जोना वो घूमती यह और इसका मतलब क्या हुआ कि हो आपको मैंने पहले बताया था कि जो 180 डिग्री इस्ट है तो 180 डिग्री वेस्ट है दोनों मिलाकर जो वो 360 बन जाता है तो अर्थ जो है वो 360 डिग्री पर जो वो Lifestyle लोंगिट्ष लो पर सब्सक्राइब से उन्यूव्हेनल वेस्ट कॉलिट्ष लोंगिट्यूट्ट है यह तो जल सब्सक्राइब को सब्सक्राइब 1440 मिन्ट लिया है और 360 जो उन्होंने अपना जो एंगल है उसको लिया है क्योंकि एंगल और लिविट्ट जो उन्होंने एकवल ही यहां रखा तो इन दोनों को जो हमने एक ही लिए इसे में 360 तो इसका मतलब जो निकला वह अंस्वर वह था अपना फॉर मिन्ट तो बच्चों यहां पर कहता है कि एक डिगरी जो लोंगिट्यूड है उसको क्रोस करने में फॉर मिन्ट का जो हूँ टैम का जो डिस्टेंस से इतना लगेगा अब हम बात करते हैं लोकल टाइम की ता लोकल टाइम ओफ ए प्लेस केन बी क्लिकुलिटिटिड ओन दा बेसिज से यह कहता है कि जो लोकल टाइम है वह हम कब लेंगे जब जो अपने बेस के उपर हाइट के उपर सबसे ज़्यादा हाइट के उपर हो जाएगा तो यह हैट कब होता है जब प्रसंद जो बिल्कुल साइनिंग कर रहा होता है बिल्कुल जोना आज बिल्कुल टॉप पे होगा तब उस तेम जो बिल्कुल साइनिंग करता होता है आप से ए जो है वो तन डिग्री वेस्ट लोंगिट्व पर है इट इस कंसेंट दा मिडल ओफ दा डे की मिडल अफ डे कब होता है वोता है बारा बचेंग तरसे अटा नेक्स्ट लोंगिट्व इलेवन्थ डिग्री वेस्ट दा सन विल बी से निग एड़ राइस और उसके बाद जो ना यह आगला जो पॉइंट होगा उसमें पहुंचने में बारा बज़ के च्यार्य मिट के उपर जो आगे पहुंचने में यह जा लोकल टाइम विल बी ट्वेल नौन एट दा प्लेस और यह जो लोकल ट्राइम जो होगा वह हमारा जो हमने उसको बारा ब की कि उपर आगर हम पहूंचेंगे तो कन्फीजन हो जाएगा जैसे कि यहाँ तेन डिदरी वेस्ट ड्राइब कर भाद जो वाबारा बॉजर धो हो जाएगा लेकिन जो अग्में जो होगा बारा बजर मिन्ट वह एलेवन डिगरी वेस्ट पर होगा तो लेकिन जो टैन डि पर जोना वो चार्म के इंदर पहुंचेगा जो संसरा अपने हईश पॉइंट की उपर तो ऐसे क्या होगा कि हर एक जो लोंगिट्विट है उसके उपर हर एक टाइम ज़या वो डिफ्रेंट होगा तो इसका हो जाएगा कि हमारे सामने जोना वह कन्फुजन ज़ल्ग ऑफो क जहां जो वेस्ट जो है वह चलता है जैसे इंडिया के फार्ट है अपना अच्छा प्रदेश वहाँचा चाहर प्रदेश बने सबसे पहले आएगा जबकि गुज़रात बन्स जो अपना वैस्ट के पांचेगा यहां कि उसमें निफेट पहुंचे आपका तैनलिके थर्टी डिगरी का जो वो डिस्टेंस है तो यहां पर यही एक बात यही कहा रहा है कि एजंब दे रहा है ता लोकल टाइम ओफ फैप प्लेश है इन गुजराएट में लेक वेक वेन आवर फॉर्टी फ़ाइब मिंट्स दा लोकल टाइम ओफ प्लेश इन असाम चेहता है कि जो गुजराएट और असाम के बीच में जो ना इतना टाइम का जो और वो गैप होता है तो उस gap को जो ना cover करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है हमें करना पड़ता है एक स्टेंडर्ड टाइम हमें जो रखेंगे स्टेंडर्ड टाइम जो हम रखेंगे जो की पूरे country का जो आज वो time जो दिचाइड किया जाता है इस प्रोल्म आपको बताये कि हर्यक लोंगेटेट को पर डिफेरंट टाइम होता है चैयरमिंट रहे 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 अधा तो यह यह confusion create उजाती है, इस confusion को निकालने के लिए जो ना एक इस problem को solution भी जो है निकाला गया है To solve the problem of different local time at different place within a country, तो यह पर क्या कहा रहा है यह कि हर एक country का जो ना इस problem के निकालने के लिए जो ना उन्होंने अपना आपना जो है different place का जो है different local time जो वो create वो बनाया है We have selected a central meridian of longitude that pass almost from the middle of the country और क्या करते है कि हम जोना उस central meridian line जा एक longitude निकालेंगे जो पूरी country का जोना वो middle के अंदर से cross करेगा We shall sorry we can we call it the standard meridian of that country तो यह हम जोना उससे को जोना standard meridian जो जोना जोन उसको हम बोलेंगे उससे country का We can set this local time as the standard time for all the place within the country और वो ही जोना पूरा जो लोकल उस लाइन के उपर जब वो आएगा middle के उपर वो पूरा time जोना पूरी country का जोना वो decide किया जाता है The standard meridian of India 80 degree 82 degree and half east जोना इंडिया का जो standard meridian जो लाइन रखा गया है जो की कहां से निकलता है Running close to Naini Ilabhad और यह जोना Naini Ilabhad के पास जोना यह जोना वो निकलती है लाइन The local time on this meridian is the standard time for the wool country और यही जोना आपने country का standard time जो रखा गया है This is called the Indian standard time और इसी को जोना हम Indian standard time जो रखते हैं इसको ICTB बोल देते हैं Friends आज के लिए इतना ही next video के अंदर हम next topic के साथ मिलेंगे Thank you friends have a nice day